डेनी डेन जुंग पा बल्यूट का खुंखार भिलेन का रूप मा इस्तापित नाम हो जो कपड़ों पे रंग चड़ा दे उसे रंग रेजा कहते और जिन्दगी पे जो मौत का रंग चड़ा दे उसे चंगीजा कहते डेनी भिलेन मात्र नभायर गायक समित हुन आगे आगे तोपएको गोला यूँभंदा चीशो जस्ता ने पाली गित गायेका डेनिले लता मंगेशकर आसा वोसले मोहमत डृफ्षी जस्ता दिगगत गायेका संग गित गायेका संग अभिनाय को छेत्र मा नेपाली हिंदी संगी तेले गूर तमिल फिल्लोमा मा समेत काम गरी सके का डेनिले कालंतर मा हलिवट का बख्यात अभिनेता ब्राड पिट संग अपनी अभिनाय गरेगा सुग। अभिनेता मा इस्तापित गरेगा नेपाली मुलका डेनि को जिबन का हाथ यो तर उनले अस्विकार गरेगा थी। अजगो अंकमा। दुनिया मा आएगा थिये। डेनि डेन जोंग पा कुने वेला आफनो करियर गाय की मा बनावन चाहन थे। थुफरे नेपाली गीत गाय सके का डेनिले वारतिया फिल्म का लागी पनी गाय का संबने थोरेलाई मात्र था आओला। इन्दी फिल्ममा उनलाई गाउने मौका बोनस कारूप मा मिले गो थियो। सन उन्नाईसे बहात तरमा बनेको फिल्मा गुलिस्तान हमारामा डेनिला एक नागा बिद्रोही को भूमिका का लागी चयन गरिये गो थियो। तर पची यो भूमिका सुजित कुमार ले पाय। ático फिल्मका निर्देशक आत्मराम ले एसको शठा डेनिला एक नोकरक भूमिका मात्र दिये। फिल्म को फात्र लाइ डेनी के सुर्को की ठीक बताय पसि उक्ता गित हिंदी फिल्म मा डेनी को पौईलो गित पन्योग ch Cocacoloit पनी नेपाली भासा का उनका धेरेग गीत हीट भयकाशन। पनी अवी नेतालाई तेस बला बीदेसी भनीन। उनको नामईने उचारन गन्न मुम्बाई कालाई अप्ठेरू थियो भने अरको उनको अनुमार मंगोलियन। अईले पनी भारतिया फिल्म रशमाज मा व्यापक परिवर्तन का भावजुद बलिवड मा पुर्वत्तर भारतिया को उपस्तिती नाम मात्र रहे को अबस्तामा ततकालीन समय मा बलिवड प्रवेश उनका लागी कती कठें थियो भन्यानुमान गर्ना शकिन छा बियार चोपड़ा को निर्देशन मा बनेको फिल्म धुन्द सन 1913 मा पोईलो पटक डेनी लाई अली ठूलो भुमिकामा काम गरने अबसर मिल्यो एस फिल्मा मा उनको अभिनाय प्रशन सित हुनका साथ ही डेनी हिन्दी फिल्म निर्माता निर्देशक मा चीनी न थाले यद भी रेशकी गुलजार को 1922 मा आएको फिल्मा जरुरत मा उनले अभिनाय को अबसर पाईशकी का थिये इस पसी तीन दसक्षमा उनले फिल्मा मा साना ठुला तुप्रे अभिनाय गरे जय बच्चन ले राखे दियेको नाम डेनी विशेजगरी खलनाय को अभिनाय का लागे ख्याति प्राप्त डेनी को अज्जेपनी समझीन च मुकुल आनंदको फिल्मा अग्निपत सन 1990 मा उनले गरेको कांचा चिना को अभिनाय होस या राजकुमार संतुशी को फिल्मा घा टिबेट मा ब्रांड पिट संगे अभिनाय करेगा शन। जती बेला डेनी वल्यूद मा संगर्श घरी रहेगा थिये ते ती बेला उनी संगे जय बच्चन पनी यवटे मंज मा अभिनाय सिक्की रहेगी थिन। नेशनल इस्कूल अफ ड्रामा को जमनामा जय बच्चन असरानी र डेनी एक साथ अभिनाय सिक्ने गर थे। तेस बेला जया ले डेनी को पुरानो नाम उचारन गरन अफ्ठार भायकाले डेनी नाम जुराई देएके थिन। वारतिय सिनेमा मा त्यादिक सफलमानी ने फिल्म सोले मा उनलाई कामगर्न कलागी पस्थाप गरिये गो थियो। उनले अस्विकार गरिपसी मात्रे अमज्जद खानले गबबर्शिंको भुमिकार निबाये गा थिये। बास्तम मा तेति बेला डेनी फिल्म धर्मात्म को अमिताप को बास्केटबल खेलने साथी। डेनी अविनेता मात्रे होयनन गायक पनी हुन, गायक मात्र होयनन टेबल टेनिस खेलाडी पनी हुन, साथ साथे उनी रामरा बासुरी बादक पनी हुन। एक समय उनी अमिताप बचन संगा खुप टेनिस खेलती। कती फिल्ममा उन्यारू एक साथ देखिये का चन। चांत भद्र इमांदार डेनी अनुशाचित दिन चर्यामा आफुलाई दूरे आउशन। भियान पांच बजे उट्षन, व्यायम गर्षन, योग गर्षन आफनो दिन चर्यालाई अनुशाचित रंगले जिम्षन। चर्चाबाट टाड़े बसन चाहने डेनी मिडिया संग संदे दूरी कायम राख्षन। डेनी ले केई गजल समेद गायका शन। डेनी को सुर्मे उटा प्रसित्ध गजल स बगर इस जो गुजरे ओ जिन्दगी क्या है। यो गजल पसी उनले गजल गायकी मा अपनो करियर बनावने घोशना गरेगा थे। डेनी मने देखिंग आउशन र मीठों आउशन तर उनको कडार अलिक लहरदार आवाज गजल गायकी मा उत्ती जम्न सके न। बवुमुकी प्रतिवाका धनी डेनी सन 2003 मा पदमस्री सम्हानवार्ट स्रम्मानित भाई। सप्पोर्टिंग रोल का लागी डेनी ले फिल्म सनम बेभाफा र खुदा गभाहा का लागी फिल्म फेयर अवार्ड भाई।